नमस्कार, स्वागत है आप सबीक आपके अपने और्लाइन समस्थान परिक्षाप्रस में मैं आलोख शुक्ला एक बार पुना आप सबीका स्वागत करता हूँ देर रात्री हो गई है लेकिन एक खुसकबरी आपके लिए और भी है और कहीं न कहीं चात्र एक्ता के जीत होती हुए भी दिख रही है अभी आज ESI में तो हम लोगों ने जो भरती बोर्ड से यहां पे वो ले लिया है है न ग्यापन देके उनसे जो अपनी हां ही भरवाही ली है उसके बाद अभी देखा जाए तो अलहाबाद हाई कोट आरो एरो की जो परिक्षा होई थी जिसमें इतनी धांदली के चांसेस थे उसमें बच्चों ने जो रिट फाइल किया था वो एकसेट कर लिया गया है और कहीं न कहीं जो उनका डीबी पीस्ट या जोइनिंग का प्रोसीजर था उस पर इष्टे लगा दिया गया है तो नेक्स्ट हीरिंग तक अब कुछ नहीं हो सकता है और बच्चों ने बहुत अ लास्ते पर हो तो कोई भी चीज आपसे ऐसा हो नहीं सकता कि आपके हाथ लगे ना जो आपके जिसके लिए डिजर्व करते हो यह बात एकदम दिमाग में रख लेना अगर आपने मेहनत किया है तो आपको थोड़ा सा एक्टिव होने की जरूवत है अपने कदम को आगे बहुत अजीबो गरिक थी उसका सेलेक्शन पॉजिशन जो प्रॉसीजर था बहुत ही अजीबो गरिक था और उसके भिहाँ पे बच्चों ने जाके रिट जायर किया और वहां पे उनका रिट एक्सेप्ट भी कर लिया गया और बाखी चीजों पर इसले लग गया है पूर बड़ी हुई है ना क्योंकि रिट में ये तो प्रूफ अभी नहीं दिखा सकते हो तो धीरे-धीरे केस खुलेगा तो वहां पे भी वह आएंगी प्रूफ कि यहां पर धानली भी हुई है पेपर भी आउट हुआ है पेपर अकराया भी गया है जब अधस्ति बच्चों को कराया गया है जब अधस्ति नंबल उटाया गया है यह सारी चीज़े आएंगी किक करके लेगिन सबसे जरूरी था कि आपका रिट एकसेप्ट हो जाए और भाती पर इस्टे लग जाए अगर यह गयर कानूनी तरीके से किया गया है तो तो वह हुआ भी यह आपका जो पू स्रिवास्तों प्यंका स्रिवास्तों इनके क्या है प्रेटिस्नर है ऐसे ही एक अलग जो रिट संख्या ती ना उन्तालिस सतावन दो हजार बाइस का जो है इसमें सुसील कुमार भारतियन अलग ही रिट अपने बलबूते पर डाल दिया है उसके बाद चार हचार बयालिस इनका रिजल्ट जारी किया गया था उसके संदर में यह जारी किया गया है एक्सप्ट हुआ है और इसमें कुछ मुद्दे बहुत जरूरी है कि एक तो क्या है कि जो एंटिये इसका है अथराइज बाइदा रिस्पॉंडिंट हाई को फॉर कंड़क्टिंग एक्जामिशन परस्वेंट टुदा अफॉरसेट एडवर्टीजमेंट डेट सत्रा अगास दौज़ाज रिकिस को जो एंटिये रिजल्ट निकाला था उसकी बात कर ला है लेकिन यह सब आपके मतलब की बात नहीं है मतलब की बात आपकी सुरुवात होती है यहां से यह आपका जो पर टीजमेंट में कहा ही नहीं गया तो इस मुद्दे पर बच्चों ने रिट फॉलो किया है रिट उसमें किया है तो यह बात आप समझते हुए चलना कि अगर आपका एक्सेप्ट हुआ है तो बहुत सॉलिड पॉइंट उनके सामने रखा गया है दूसरी बात एक जो सब किये गए तो यह बहुत बड़ी गरबड़ी हो गई जबकि उनका क्राइटीज पच्चिस वर्ड पर मिनिट का था रिटन में उनका निगेटिव नहीं था लेकिन टैपिंग में वह 0.1 एक एर पर निगेटिव यह सारा पोसीजर यहां पर यही लिखा हुआ है इसे हम बोला गया है कि जो लॉन काउसर फॉर्ट पैटिस्टर्स है रिज्ट ऑब्जेक्शन में लिफार पार्ट सेकेंड इग्जामिशन पार्ट सेकेंड के लिए में उन्हों ने जो रिट है उसे रेज किया गया है और यह जो नॉन सेलेक्टेड है उनका टाइपिंग स्पीड पांसो के अब आने के बावजूद भी नहीं सो किया गया है और यह भी कहीं नहीं मेंसन किया गया था कि जो पैरग्राप दिया गया था वह 500 वड़का है कि सारी 400 वड़का है कि क्या पूशिजर लगाया हो कि ग्रॉस इसने स्पीड लिए उन सब के विहाब पर यहां पर कह नहींट में किया गया एक और मुदधा जो उठाया गया है वह मुदधा ये है कि झो एक ब्लैक लिश्टेट कंपनी आансी है कॉनसी है ऍप है यहां पर आप इससे देख लो जो है्यां नहीं आपनी सब्सटेरी कंबनी को हैर किया है जबके फित कहीं नहीं यूपी पीसल के द्वारा blacklisted हो गई थी और इसके कारण कहीं न कहीं ये रिट में ये डाला गया है कि इसके कारण पूरा का पूरा result क्या हो गया है entire selection doubtful में आ गया है तो ये जो entire selection doubtful लिख दिया गया है point इसी के बलबूते पर evidence collect किये जाएंगे और होता क्या है कि जब आप रिट फाइल करने जाते हो तो इस point पर फाइल किया जाता है जो advertisement में point दिया या नहीं दिया है उसके भिहाब पर rate up का file हो गया और जो यूने point mention कर दिया कि doubtful है इसके भिहाब पर जो evidence है जो paper out हुआ है उनको उन चीजों को यहाँ पर आपके सामने उजागर किया जाएगा और यह case बढ़ने दीजे मैं आपसे बोलूगा जो बच्चे दे रहे हैं उनके साथ आप लोग और जाओ hearing करो अभी एक सत्ताबाद hearing फिल से होगी तब तक के लिए कर दिया गया है और यकीनन इसमें आपको फाइदा मिलने वाला है क्योंकि बहुत बड़े लेवल पर चीजे घपलावाजी होई यह बात आप भी जानते हो और सभी जानते हैं वरना सामने आही जाती है यह बात आपको समझते वे चलने तो दो पॉइंट इन्होंने उठाय गया है और अन्तता इस रिट में यही बोला गया है कि जब तक यह देखो डिवीजन वेंच आप दा हाई कोर्ट इस राइड इन इस कॉंक्लूजन देट सेलेक्शन क्राइटियरिया विस सौ दालाइट अप देखलेशन क्राइट सेलेक्शन रिजर्ट कुट बी ऐसे बाइ अब यही बोल दिया गया है कि अभी इस लग गया तो बच्चों देखो मैं हमेशा आपसे बोलता हूं अभी आज भी देखें आप लोग यूपी यह साई में कहीं न कहीं उनसे गड़ पड़ी होई तो उन्हें जुकना पड़ा उन्हें बात को मानना पड़ा आरो यह वही है इन वेकंसी में हमने कितना दम लगाया है हमें पता है कि एक एक चाहे वो चैप्टर एक एक सब्जेक्ट हो कितना हमने उसमें मेहनत जोग दिये इवन कोशन तक फसा दिया बहुत बड़ी बात होती है जब option भी ना change हो और हमें पता है कि जब प्रदेश में सब चादा ब करो कि आप अपना अच्छे से करो जो आपकी यह सब चीजे हैं उसके लिए टीम परिशाप के साथ हमेशा साथ रहा है हमेशा साथ रहेगा पूरे तन मन धन हर तरीके से सामदाम नंडवेट कुछ भी लगाना पड़े लेकिन आपको न्याए और आपको सेलेक्शन दिलाने से का जो हमने यहां पर जिम्मेदारी उठाई है वह करके रहेंगे इस बात का मैं दौब करता हूं आपका इसने मिलता है आपका प्रेम मिलता है उससे हम और भी कही ज़यादा प्रेडित होते हैं चीजों को आपके लिए बहुत ज़्यादा मैं उत्ताब और इसका इसे का इस बात से डिमोलाइज है कि सायद परेक्षा की तायारी करने का कोई मतलम नहीं रहे गया। दूसरी बात यह उन तक भी पहुंचे उन बच्चों तक पहुंचे जो गलत तरीके अपनाते हैं पैसा दे के या गलत तरीके से अपना नामापे करते हैं कि भाई आठ लाग डस लाग पंद्रा लाग बीस लाग बरबाद करने का कोई मतलम नहीं है अंतता बच्चे बीस लाग बरबाद करने की जरुवरत नहीं है कोई धंदा कर लोगे वो ज्यादा बेटर है उन तक मैसेस पहुंचाने का इसलिए आप से अरकरों तीसरी बात उन जो ऐसे बोल सकते हैं कि सौदागर लोग हैं जो धंदा बना रखे हैं कि बच्चों को पास कराने का सौलव ना लगेगा और इसका कोई फाइदा होने वाला नहीं है और इसलिए मैं कहा रहा हूं कि इस वीडियो को अब अपने जादा से जादा दोस्तों के साथ सेर करो ताकि एक जो उर्जा है वो मेरे अंदर भी और आपके अंदर भी समान रूप से एक ही समय में प्रेशी तो हो जाए और हम लोग आगे बहुत अच्छा करने के लिए प्रेशी तो तरे फिर मिलेंगे सभी को बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभास अभी का